नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं RCN news. आज हम बात करेंगे अभी की बड़ी खबर के बारे में। अभी की बड़ी खबर क्या है, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है एडेड जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती 2021, super TET exam date 2021, primary शिक्षक भर्ती 2021 की मांग तेज, यूपी टेट नोटिफिकेशन 2021 deadline, super and authentic news. आपके जहन में एक सवाल होगा, जितनी जानकारी मेरे द्वारा आपको दी जा रही है इसके संबंध में मुझे पहले से जानकारी है, तो मैं आप सभी से कहना चाहता हूं, अगर आपने एक बार मेरा वीडियो पूरा देख लिया तो जब भी आप मेरा वीडियो देखेंगे पूरा देखेंगे, या मेरी गारंटी है, पूरा देखने के बाद ही आपको पूरी बात समझ में आएगी। अगर आपके पास समय नहीं है तो आप वीडियो को मत देखें, जब आपके पास समय हो तब वीडियो देखें, क्योंकि चैनल पर वीडियो अपलोड है, कभी भी आप देख सकते हैं। अगर आप स्किप करके वीडियो देखना चाहते हैं तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा, इसलिए आप वीडियो मत देखें। वीडियो को मैं लाइक करने के लिए, शेयर करने के लिए इसलिए बोलता हूं, आप लाइक करेंगे तो वीडियो को ज़रूर शेयर करेंगे, शेयर करेंगे तो और लोगों को जानकारी मिलेगी, वे सही जानकारी से अवगत हो सकेंगे। इसलिए मेरा कहने का तात्पर्य रहता है कि सही हो, सबके पास पहुंचे, सटीक हो, दूसरों से भी आप बता पाएँ। इसलिए मैं सही और सटीक जानकारी आपको देने का प्रयास करता हूं। सबसे पहले मैं बात करूंगा यूपी टेट नोटिफिकेशन 2021 के डेडलाइन को लेकर। आज के समाचार पत्र में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि प्राइमरी शिक्षक भर्ती 2021 की मांग तेज हो गई है। जैसा कि मैं आप सभी को दिखाना चाहता हूं, यहां पर देखिए लिखा हुआ है कि डीएलएड प्रशिक्षुओं ने सौंपा ज्ञापन। यहां पर बताया गया है कि डीएलएड प्रशिक्षुओं ने शुक्रवार को महानिदेशक स्कूल शिक्षा विजय किरण आनंद को ज्ञापन देकर जल्द नई शिक्षक भर्ती घोषित करने की मांग की है। साथ ही साथ यूपी टीईटी का विज्ञापन जल्द जारी करने और यूपी टीईटी के बाद शिक्षक भर्ती कराने की मांग की है। तो मांग जारी है और मांग करना वाजिब है। मांग कब से शुरू हुई है मैं आप सभी को बताना चाहता हूं। यहां पर देख सकते हैं, ये लिखा हुआ है जब 7 मार्च को परीक्षा कराने का प्रस्ताव भेजा गया और इसके संबंध में मेरे द्वारा आपको पहले बताया गया था कि 7 मार्च को परीक्षा कराई जा सकती है। अभी भी सस्पेंस बना हुआ है कि 7 मार्च को परीक्षा होगी या नहीं, तो आज मैं कंफर्म कर दूंगा। अगर जो मैं तारीख आपको बता रहा हूं उस तारीख तक नोटिफिकेशन जारी हो गया तो परीक्षा 7 मार्च को होगी, अन्यथा परीक्षा अप्रैल के दूसरे पखवाड़े में आयोजित की जाएगी। जो मुझे जानकारी है मैं अपनी जानकारी के आधार पर आपको जानकारी दे रहा हूं। जब प्रस्ताव भेजा गया उसके बाद से टीईटी 7 मार्च तक कराने को किया ट्वीट। उसी समय से जितने भी डीएलएड प्रशिक्षु हैं, बीएड प्रशिक्षु हैं और बीटीसी प्रशिक्षु हैं, वे सभी मांग करने लगे कि 7 मार्च को ही टीईटी की परीक्षा आयोजित की जाए। अगर परीक्षा सात मार्च को आयोजित की जाती है तो विज्ञापन, जैसा कि मेरे द्वारा पहले ही बताया गया था आपको, मई या जून माह में आ जाएगा। लेकिन स्वार्थ के लिए दुनिया जीती है। आप अपने स्वार्थ पर जी रहे हैं कि वैकेंसी आ जाए, हम आवेदन कर पाएंगे, और सरकार अपने स्वार्थ पर जी रही है कि वैकेंसी विलंब से आए और 2022 का चुनाव है। मेरी बातों को आप समझिएगा। इसलिए शासन के द्वारा अभी तक सात मार्च की परीक्षा को अनुमति नहीं दी गई है। जो सत्य है मैं आपको बता रहा हूं। अब डेडलाइन क्या है मैं आप सभी को बताना चाहता हूं। अगर यूपी टेट नोटिफिकेशन 18 जनवरी 2021 के पहले जारी हो गया तो परीक्षा निर्धारित तिथि पर होगी, अर्थात सात मार्च को होगी। अगर नोटिफिकेशन 18 के बाद जारी होता है, अर्थात 20 से 25 के बीच, मतलब कि जनवरी माह में, तो परीक्षा सात मार्च को नहीं होगी, तो परीक्षा अप्रैल माह में आयोजित की जाएगी। आप इसको नोट कर लीजिएगा, जो मैं आपको बता रहा हूं मेरी बातों को समझिएगा, क्योंकि आवेदन प्रक्रिया एक माह करेक्ट चलेगी। उसके बाद सेंटर निर्धारण करना अभ्यर्थियों की संख्या के आधार पर तो समय लगेगा, इसलिए परीक्षा मार्च माह में नहीं हो पाएगी। मार्च माह में पंचायत चुनाव भी है, उसके बाद अप्रैल के दूसरे पखवाड़े में परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। तो जो सही सटीक जानकारी है मैं आपको दे रहा हूं। अब सुपर टेट एग्जाम कब होगा? अगर प्राइमरी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन मई टू जून में आ जाता है, मई से जून में आ जाता है, अगर परीक्षा सात मार्च को हो जाती है तो 45 से 75 दिन के भीतर परीक्षा का आयोजन करा लिया जाएगा। उसके बाद आगे की प्रक्रिया बढ़ेगी। सवाल है आचार संहिता कब लागू होगी? आप लोगों ने जानकारी मांगी थी तो मैं आप सभी को बताना चाहता हूं, अगर पिछले चुनाव को देखा जाए और उसका आकलन किया जाए, अगर सही समय पर चुनाव होता है तो आचार संहिता दिसंबर माह में लग जाएगी। अगर कोरोना महामारी का तर्क दिया जाता है और कोरोना महामारी के कारण विधानसभा चुनाव आगे बढ़ाया जाता है तो 2022 का चुनाव थोड़ा आगे बढ़ेगा, तो आचार संहिता जनवरी 2021 में लगेगी। तो दिसंबर में अगर आचार संहिता लागू हो जाती है तो सभी के जहन में सवाल रहता है, क्या नियुक्ति मिल पाएगी, प्रक्रिया आगे बढ़ पाएगी? तो मैं कहता हूं कि पिछला रिकॉर्ड देख लीजिए, पिछली सरकार जब थी उसी की सरकार थी, उसी सरकार में जो भर्तियां हुई थी, क्या उनको नियुक्ति पत्र मिला था? एक बार उसका रिकॉर्ड देखिए, तब आपको जानकारी मिल जाएगी। मुझे जहां तक जानकारी है नियुक्ति पत्र आपको नहीं मिलेगा। जब चुनाव समाप्त होगा, जिसकी सरकार बने उसके बाद ही आपको नियुक्ति पत्र मिलेगा। नियुक्ति पत्र मिलना तय है।
एडेड जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती का विज्ञापन कब जारी होगा? आपके जहन में सवाल, और इस सवाल का जवाब मैं दूंगा आपको। देखिए, यूपी टेट जब तक हो नहीं जाएगा तब तक एडेड जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती 2021 का विज्ञापन जारी नहीं होगा। मैं आपसे को बताना चाहता हूं, इंतजार के लिए मुझे खेद है और मुझे दुख भी है कि आप लोग इंतजार कर रहे हैं, लेकिन जो सच्चाई है मैं आपको बता दूं। देखिए, अभी तैयारियां पूरी नहीं हुई हैं एडेड जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती के विज्ञापन की। पदों की संख्या कुछ बढ़ी है, डेढ़ दो सौ पद बढ़े हैं, डेढ़ से दो सौ पद बढ़े हैं। और जो जानकारी मिली है, विज्ञापन पैंतालीस टू सैंतालीस सौ पर आ सकता है। तो यह आपके लिए अच्छी खबर है, लेकिन आपके जहन में सवाल है कि विज्ञापन कब आएगा। लंबे समय से इंतजार करें, भर्तियां तो भरमार है समाचार पत्रों में, और समाचार पत्रों में रोज पढ़ते होंगे, रोज विज्ञापन जारी होता है, एक में भी आप आवेदन नहीं कर पाते हैं। क्यों? क्यों नहीं कर पाते हैं? समाचार पत्रों के माध्यम से तसल्ली दी जाती है। ऐसा नहीं कि समाचार पत्र में जो खबर छपती है अपने आप छप जाती है, सरकार के द्वारा छपवाया जाता है, बोर्ड के द्वारा छपवाया जाता है, जिससे आप उपद्रव मत मचाएं। तो जो मुझे जानकारी मिली है एडेड जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती विज्ञापन के संबंध में कि मार्च टू अप्रैल माह में एडेड जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। उसके लगभग नब्बे दिनों के भीतर परीक्षा का आयोजन करा लिया जाएगा। तो आप लोगों को थोड़ा वेट करना है, परीक्षा जुलाई या अगस्त माह में आयोजित की जाएगी। आज की परिस्थिति के अनुसार अपनी तैयारी करते रहिए। आगे किसी भर्ती के संबंध में मुझे जानकारी मिलेगी तो इस चैनल के माध्यम से दी जाएगी। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, आप मेरी बातों को समझ पाए या नहीं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।